हेलो दोस्तों, मैं मनोज मौर्य स्वागत करता हूं आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है स्टूडेंट ONLINE EDUCATION CLASSES। आज के इस वीडियो में आप लोगों को कीबोर्ड पर जो Arrow Keys होता है उसके बारे में डिटेल में बताने वाला हूं। इससे पहले के वीडियो में आप लोगों को कीबोर्ड के बारे में ही स्टार्टिंग से बताया था कि कीबोर्ड को सीपीयू में किस तरह से जोड़ा जाता है, यानी कि कीबोर्ड में जो दो तरह के पिन आते हैं, एक होता है यूएसबी और दूसरा होता है पी एस टू। तो वो दोनों पिन को सीपीयू में किस जगह पर जोड़ा जाता है उस चीज़ के बारे में पूरा डिटेल में समझाया था। और इसके साथ साथ आप लोगों को कीबोर्ड के बारे में ये चीज़ बताया था कि कीबोर्ड किस तरह से काम करता है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में आप लोगों को डिटेल में बता दिया था। अगर आप लोगों को ये चीज़ नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आप लोगों को मिल जाएगा, उस लिंक पर से आप लोग वो वीडियो भी देखकर आसानी से सीख सकते हैं। अब आज के इस वीडियो में आप लोगों को Arrow Keys के बारे में बताने जा रहा हूँ कि Arrow Keys क्या होता है, उसके नाम कौन-कौन से होते हैं, उसके बाद कीबोर्ड पर जो Arrow Keys होता है उसमें कितने कीज़ होते हैं, यानी कि टोटल जो फोर कीज़ होते हैं वो फोर कीज़ Arrow Keys कहलाते हैं, तो उनके नाम क्या-क्या हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को डिटेल में समझाने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को एक ड्राइंग की मदद से पूरा डिटेल में समझा देता हूँ कि Arrow Keys क्या होता है। उसके बाद मैं आप लोगों को कीबोर्ड पर यही चीज़ दिखाऊंगा कि Arrow Keys दिखता कैसा है और वो काम कैसे करता है। तो यहाँ पर हम पढ़ते हैं full details about arrow keys on computer keyboard, यानी कि कम्प्यूटर कीबोर्ड पर जो एरो की होता है उसके बारे में पूरी डिटेल में सीखेंगे। सबसे पहले Arrow Keys के अलग-अलग नाम होते हैं, तो कौन-कौन से नाम है वो देख लेते हैं। तो लिखा है यहाँ पे cursor keys, direction keys, navigation keys और Arrow Keys. तो इसके टोटल ऐसे फोर यानी कि टोटल चार नाम हैं। तो वो नाम किस लिए दिया गया है अब मैं वो आप लोगों को बता देता हूँ। तो कर्सर की क्यों इसे कहा जाता है, क्योंकि हमारे कम्प्यूटर में जब हम टाइपिंग करते हैं तो उस समय टाइपिंग करने के लिए हमें डायरेक्शन दिखाने का काम एक कर्सर ही करता है। तो वो जो कर्सर होता है वो एक सीधी लाइन जैसा होता है, कुछ इस तरह से, ऐसे एक सीधी लाइन होता है। तो ये कर्सर का काम करता है, यानी कि हमें जगह दिखाता है कि हम किस किस जगह पे टाइपिंग कर रहे हैं। अब इस कर्सर को ऊपर नीचे ले जाने का काम कौन करता है, ये एरो की। इस कर्सर को ऊपर नीचे ले जाने का काम कौन करता है, ये एरो की। अगर हम अप एरो दबाएंगे तो ऊपर के साइड जाएगा, ये वाला बटन दबाएंगे तो नीचे के साइड जाएगा, ये दबाएंगे तो राइट साइड में जाएगा, ये दबाएंगे तो लेफ्ट साइड में जाएगा, यानी कि इसी से ये ऊपर नीचे होता है। तो इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया, Cursor Keys भी रखा गया। इसके बाद डायरेक्शन की। अब डायरेक्शन भी आप लोगों को पता होगा कि ऊपर ये एक डायरेक्शन है, नीचे ये भी एक डायरेक्शन है, राइट साइड ये भी एक डायरेक्शन है और लेफ्ट साइड ये भी एक डायरेक्शन है। तो ये हमें डायरेक्शन दिखाता है कि हमें नॉर्थ साइड में जाना है कि साउथ साइड में जाना है, इस, इस तरह से, यानी कि हमें ऊपर जाना है, नीचे जाना है, दाएं साइड जाना है या बाएं साइड जाना है। तो ये हमें डायरेक्शन दिखाता है, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा, Direction Keys.
इसके बाद Navigation Keys. नेविगेशन का मतलब भी यही होता है कि हमें किस दिशा में जाना है, ये हमें नेविगेट करता है, यानी कि दिशा दिखाता है। तो किस साइड जाना है हमें, वो हमें ये बटन बताता है। और लास्ट दिया है Arrow Keys. अब Arrow Keys इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे हमें एरो से ही पता चल जाता है कि ये बटन हमें किस साइड ले जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बटन पे ऑलरेडी एरो बना हुआ है। ये बना हुआ है अप एरो, ये बना हुआ है डाउन एरो, ये बना हुआ है राइट एरो और ये बना हुआ है लेफ्ट एरो। तो इस तरह से यहाँ पे एरो जिस तरह से बना है, ये काम भी बिल्कुल उसी तरह करता है, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा, Arrow Keys. और सबसे फेमस यही नाम है Arrow Keys. बाकी तीन नाम तो हम याद नहीं रखते हैं, लेकिन फिर भी हमें Arrow Keys तुरंत याद आ जाता है क्योंकि इस पर छपा ही होता है एरो ऑलरेडी। अब देखते हैं ये कीबोर्ड पर होता कहाँ है। तो यहाँ लिखा है are usually located between the standard section and the numeric pad. Standard section and numeric pad, यानी कि स्टैंडर्ड सेक्शन जहाँ होता है वहाँ और न्यूमेरिक पेड जहाँ होता है वहाँ, उन दोनों के बीच में, ऑन कंप्यूटर कीबोर्ड्स, कंप्यूटर के कीबोर्ड पर। तो चलिए ये वाला एरो की मैं आप लोगों को कीबोर्ड पर एक बार दिखा देता हूँ, जिससे आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो मेरे पास यहाँ पर एक कीबोर्ड है। अब इस कीबोर्ड में मैं दिखा देता हूँ, ये जो है ये पूरा यहाँ से नम लॉक से लेके ये पूरा जो है ये न्यूमेरिक कीपैड है, यानी कि न्यूमेरिक जो पेड होता है जिस पे नंबर छपे होते हैं वो है। और ये इस साइड जो पूरा है ये पूरा स्टैंडर्ड सेक्शन है। तो यहाँ पर ये एरो की बना हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा क्लियर दिखाई दे रहा है एरो की। अब इसमें ये जो ऊपर के साइड में एरो बना हुआ है ये क्या है, अप एरो। ये जो राइट साइड में बना हुआ है ये क्या है, राइट एरो। ये जो नीचे बना हुआ है ये क्या है, डाउन एरो। और ये जो लेफ्ट साइड में बना हुआ ये क्या है, लेफ्ट एरो। सिंपल सा स्टेप आप लोगों को याद रखना है कि इंग्लिश में आप लोग इसे कौन से वर्ड से कहोगे। तो ये ऊपर के साइड में तो ऊपर को क्या कहते हैं, अप, नीचे को क्या कहते हैं, डाउन, राइट को क्या कहते हैं, राइट, और लेफ्ट यानी कि बाएं साइड को क्या कहते हैं, लेफ्ट। तो उसी नाम से इसे हमें याद रखना है कि ये एरो उसी तरह से बना हुआ है और उसी तरह से काम भी करेगा। अब देख लेते हैं ड्राइंग में इसका नाम क्या है। तो लिखा है it is made up of four keys. ये टोटल कितने की से बना होता है, चार की से बना होता है। टोटल इसमें कितने बटन्स होते हैं, चार। यानी कि अगर कोई आप लोगों को पूछता है कि एरो की में कितने बटन होते हैं तो कितना बताना है, चार। कौन कौन से, तो यहाँ पे बताना है ये वाला। यहाँ पे इसका नाम लिखा है, पहला है लेफ्ट एरो। अब लेफ्ट एरो क्या है, यहाँ पे ये जो है ये ये है लेफ्ट एरो, और इस एरो का दूसरा नाम है बैक एरो। बैक मीन्स पीछे जाने के लिए हम जब यूज करेंगे इस बटन को तो इसे कहते हैं बैक एरो। फॉरवर्ड, इसके बाद लिखा है राइट एरो। तो ये जो राइट साइड में है इसे कहते हैं राइट एरो, और जब हम आगे जाने के लिए यूज करते हैं तो इसे क्या कहते हैं, फॉरवर्ड एरो। जब आगे जाने के लिए यानी कि हमें नेक्स्ट पेज में जाना होगा तो हम इस बटन का यूज करेंगे, इसलिए इसे कहते हैं फॉरवर्ड एरो।
तो लेफ़्ट एरो से क्या हो, लेफ़्ट एरो से क्या होगा, या तो लेफ़्ट साइड में जाएगा या फिर अगर हम किसी पेज पर पीछे के साइड में जाना चाहेंगे तो ये हमें बैक ले जाएगा। इसी तरह से ये जो राइट एरो है ये या तो हमें राइट साइड में ले जाएगा और अगर हमें किसी पेज में आगे जाना है, आगे के पेज पे, तो ये हमें फॉरवर्ड यानी कि आगे के पेज पे ले जाता है। अब अप एरो, अप एरो हमेशा क्या करता है, अप एरो हमेशा ऊपर की ओर ले जाता है और डाउन एरो हमेशा नीचे की ओर ले जाता है। तो इस तरह से आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से बता देता हूँ, ये जो लेफ़्ट एरो है ये हमारे लेफ़्ट साइड में जो है इसे कहते हैं लेफ़्ट एरो, राइट साइड में जो है इसे कहते हैं राइट एरो, ऊपर के साइड में जो है इसे कहते हैं अप एरो और नीचे के साइड में जो है इसे कहते हैं डाउन एरो। और लेफ़्ट और राइट एरो को दो अलग नाम से जाना जाता है। तो लेफ़्ट एरो को अलग नाम से क्या जाना जाता है, बैक एरो, और राइट एरो को दूसरे किस नाम से जाना जाता है, फॉरवर्ड एरो। तो इस तरह से ये इसका नाम हो गया और जिस तरह से इसका नाम है बिल्कुल काम भी इसका उसी तरह से है। तो अब हम इसका इसे देखेंगे कीबोर्ड पर। अब मैं यही चीज़ आप लोगों को कीबोर्ड पर समझाने जा रहा हूँ बटन, तो आप लोग ध्यान से इसे समझना और बाद में हम लोग देखेंगे इसका प्रैक्टिकल। तो आपको ड्राइंग की मदद से तो मैंने सिखा दिया कि उसमें Arrow Keys क्या होता है, Arrow Keys के नाम क्या-क्या होते हैं, उस पर जो कीज़ होते हैं उस की के नाम क्या होते हैं, यानी कि Arrow Keys में जो बटन्स होते हैं उस बटन के नाम क्या होते हैं और वो किस तरह से काम करता है। अब मैं आप लोगों को कीबोर्ड पर दिखाता हूँ कि वो बटन कहाँ पर होता है और कैसा दिखता है। तो चलिए, यहाँ पर मेरे पास एक कीबोर्ड है, देखिए इस पर छपा हुआ है ऑलरेडी। यहाँ पर ये टोटल फोर Arrow Keys दिख रहे हैं, ये टोटल फोर Arrow Keys दिख रहे हैं। यहाँ पे ये नंबर किस बना हुआ है, ये चीज़ के बारे में आप लोगों को अगले वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पर ये जो की बना हुआ है ये क्या है, एरो की। आप देख सकते हैं मेरी उंगली के पास यहाँ पर ये क्या बना हुआ है, एरो की। अब इसमें ये जो लेफ़्ट साइड में है, यानी कि हमारे जो लेफ़्ट हैंड साइड में होता है वो कौन सा की होता है, लेफ़्ट एरो। वो कौन सा की होता है, लेफ़्ट एरो। इसके बाद हमारे ये राइट हैंड साइड में जो बना हुआ है इसे क्या कहते हैं, राइट एरो। इसे क्या कहते हैं, राइट एरो। इसी तरह यहाँ पर जो ऊपर के साइड में बना हुआ है उसे क्या कहते हैं, अप एरो। ऊपर के साइड में जो बना हुआ है उसे कहते हैं अप एरो और नीचे के साइड में जो बना हुआ है इसे कहते हैं डाउन एरो। तो इस तरह से यहाँ पे टोटल चार कीज़ बने हुए हैं। इन चारों को क्या कहते हैं, Arrow Keys. क्या कहते हैं इसे, Arrow Keys. और इसके जो नाम मैंने अलग-अलग आप लोगों को बताए उस नाम से भी इसे जाना जाता है। तो अब इसका काम क्या है इसे हम प्रैक्टिकल में सीखेंगे कि ये किस तरह से काम करता है। तो मैं एक चीज़ आप लोगों को पहले बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे ये जो लेफ़्ट एरो है ये हमेशा क्या करेगा, लेफ़्ट साइड में ले जाने का काम करेगा। यानी कि चाहे हम किसी भी एप्लीकेशन में हो या फिर किसी लाइन पर हो या फिर कंप्यूटर में किसी भी जगह पर हो, अगर हम ये एरो दबाएंगे तो हमेशा लेफ़्ट साइड में जाएंगे। अगर हम राइट वाला एरो दबाते हैं तो हमेशा राइट साइड में जाएंगे। अगर हम अप एरो दबाते हैं तो हमें ये ऊपर की ओर ले जाएगा, और अगर हम डाउन एरो दबाते हैं तो ये हमेशा हमें नीचे की ओर ले जाएगा। तो इस तरह से ये हमें डायरेक्शन दिखाता है कंप्यूटर में कि हमें किस साइड जाना है। तो हम एरो की की मदद से भी किसी भी साइड में जा सकते हैं, किसी भी लाइन पर जा सकते हैं, किसी भी एप्लीकेशन पर जा सकते हैं। तो इस तरह से इसका काम होता है। अब इसे देखेंगे प्रैक्टिकल में। तो चलिए अब मैं आप लोगों को इसका प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि एरो के किस तरह से काम करता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को कंप्यूटर में दिखा देता हूँ। यहाँ पर मेरे पास कंप्यूटर जो है इसके स्क्रीन में आप लोगों को दिखा देता हूँ किसी एक जगह पे क्लिक करके। सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर माउस से मैं इस पर क्लिक कर दिया। यहाँ आपने देखा, यहाँ पर मैंने जब इसे क्लिक किया तो ये थोड़ा सिलेक्ट हो गया, सिलेक्ट हो गया इसलिए ये थोड़ा हाईलाइट किया हुआ दिख रहा है। अब मैं एरो की दबाऊँगा, एरो की दबाऊँगा और आप लोगों को बताऊँगा कि ये किस तरह से काम कर रहा है। तो सबसे पहले मैं अप एरो दबाता हूँ तो आप देखना कि ये जो सिलेक्शन है ये ऊपर जाएगा, और अगर मैं डाउन एरो दबाऊँगा तो ये नीचे के साइड में आएगा। इसी तरह से अगर मैं राइट साइड का दबाऊँगा तो ये राइट साइड में जाएगा और लेफ़्ट साइड में दबाऊँगा तो ये लेफ़्ट साइड में जाएगा। तो चलिए अब मैं एरो की दबाता हूँ। यहाँ पे देखिए ये अप एरो है, अब मैं इसे दबाऊँगा। अब देखिए कंप्यूटर में ये ऊपर की साइड में जाएगा। तो देखिए मैं इसे दबाता हूँ, ये दबाया ऊपर गया, फिर से दबाया और ऊपर गया, फिर दबाया, जा रहा है ऊपर। अब मैं डाउन एरो दबाता हूँ, ये ये डाउन एरो दबाऊँगा तो ये नीचे के साइड में आएगा, आ रहा है। तो जिस जैसे जैसे मैं डाउन एरो दबाता जाऊँगा वैसे वैसे ये नीचे आता जाएगा। अप एरो दबाऊँगा तो ये ऊपर जाएगा। अब देखिए अब मैं यहाँ पे लेफ़्ट एरो दबाता हूँ तो लेफ़्ट लेफ़्ट साइड में जाएगा। तो यहाँ पर मैं ये लेफ़्ट एरो है इसे दबाता हूँ तो ये मैं दबाया, लेफ़्ट साइड में जा रहा है। इसी तरह अगर मुझे वापस राइट साइड में लाना है इसे तो मैं ये राइट एरो दबाऊँगा। तो यहाँ पे देखते हैं ये वापस राइट साइड में आ रहा है। तो इस तरह से ये किसी भी एप्लीकेशन पर काम करता है।
अब मैं यही Arrow Keys का यूज़ आप लोगों को एक्सेल नाम के एप्लीकेशन में दिखाता हूँ कि किस तरह से एक्सेल में ये काम करता है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने जब ये एक्सेल चालू किया तो ये डिफ़ॉल्ट जो है ये यहाँ पर काम कर रहा है, यानी कि यहाँ पर ये बॉक्स ऑलरेडी बना हुआ है। इस बॉक्स को हमें इस साइड या तो राइट साइड में ले जाना होगा या लेफ़्ट साइड में, डाउन या फिर ऊपर, इस तरह से हमें इसे ले जाना होता है। तो चलिए मान लीजिए कि मुझे इसे दाएँ साइड में लाना है यहाँ, तो मैं क्या करता हूँ, मेरे कीबोर्ड से यहाँ पर मैं राइट एरो दबाऊँगा तो ये राइट साइड में जाएगा। देखिए अब जा रहा है, तो मैं राइट एरो दबा रहा हूँ तो ये राइट साइड में जा रहा है। अगर मुझे वापस इसे लेफ़्ट साइड में ऐसे ले जाना है तो मैं लेफ़्ट एरो दबाऊंगा कीबोर्ड से, ये। तो कीबोर्ड से जब मैं लेफ़्ट एरो दबाऊंगा तो क्या होगा, यहाँ पे लेफ़्ट साइड में ये जाएगा। अब मुझे इसे अगर नीचे लाना है तो मैं क्या करूँगा, डाउन एरो दबाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए ये डाउन एरो है, इसे मैं नीचे दबा रहा हूँ तो ये डाउन साइड में यानी कि नीचे साइड में जा रहा है। अगर मुझे वापस ऊपर के साइड में ले जाना है तो मैं क्या करूँगा, अप एरो दबाऊँगा। अप एरो दबा रहा हूँ तो ये ऊपर के साइड में जा रहा है। तो इस तरह से ये काम करता है, यानी कि हमें किसी भी डेटा पर अगर जाना हो दाएं बाएं या फिर किसी भी साइड में, तो इस तरह से इसे ले जाते हैं। चलिए मैं आप लोगों को एक डेटा पर ही काम करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया तो मेरा इस समय यहाँ पे कर्सर यानी कि इसमें कर्सर शो करेगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरा कर्सर शो कर रहा है, यानी कि कर्सर दिख रहा है। अब मुझे जाना है ऊपर के साइड में, मुझे जाना है ऊपर के साइड में, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एरो की से ऊपर ले जाऊँगा, ऐसे जा रहा है ऊपर। इसी तरह मुझे नीचे जाना है तो मैं नीचे के साइड नीचे वाला की की दबाऊँगा, यानी कि डाउन एरो दबाऊँगा तो नीचे आएगा ऐसे। अगर मुझे इसे यहाँ पे इस साइड लेफ़्ट साइड में जाना है तो मैं इसे लेफ़्ट साइड में ऐसे ले जाऊँगा, और राइट साइड में जाना है तो राइट साइड में ऐसे ले जाऊँगा। तो इस तरह से ये इसमें काम करता है। तो आपने देखा एरो की किस तरह से एक्सेल में काम कर रहा है। अब देखिए मैं यहाँ पे एक वर्ड एप्लीकेशन चालू किया हूँ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, जिसमें मैं आप लोगों को इस एरो की का काम दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पर मैं कहीं पे भी क्लिक कर देता हूँ तो मैंने क्या किया, यहाँ पर क्लिक कर दिया, मेरा कर्सर यहाँ पे दिख रहा है। इसका मतलब कि इस समय माउस का जो प्लेस है यानी कि जो जगह है वो यहाँ है। अब मैं इसे दाएं साइड बाएं साइड ऊपर और नीचे ले जाके दिखाता हूँ आप लोगों को एरो की से। तो देखिए मैं इसे यहाँ पे अब लेफ्ट लेफ्ट साइड में ले जाऊँगा तो यहाँ पे मुझे क्या दबाना होगा, लेफ़्ट एरो, ये। तो मैं लेफ़्ट एरो यहाँ पे दबा रहा हूँ तो देखिएगा आप ये कर्सर कहाँ जाता है, जा रहा है लेफ़्ट साइड में, यानी कि एक एक अक्षर के पास बाद ये लेफ़्ट साइड में जा रहा है। इसी तरह अगर मैं राइट एरो यहाँ पे दबाऊँगा तो ये क्या होगा, ये कर्सर जो लेफ़्ट साइड में है ये यहाँ पे राइट साइड में आने लगेगा, आ रहा है राइट साइड में।
तो इस तरह से हमें जिस लाइन पर, जिस अक्षर पर जाना होगा, हम इस एरो की की मदद से आसानी से जा सकते हैं। जैसे मुझे यहाँ पे एल के पास, स्कूल में जो एल लिखा हुआ है, इस एल के पास जाना है तो मैं यहाँ पे एरो की से एल के पास ले जाकर इसे मिटा भी सकता हूँ। जैसे मुझे ये मिटाना है तो मैं यहाँ से ऐसे मिटा भी सकता हूँ बैक स्पेस बटन से। तो वापस मैंने इसे लिख दिया। तो इस तरह से ये एरो की काम करता है। अब मुझे अगर ऊपर की ओर ले जाना है तो क्या करूँगा, अप एरो दबाऊँगा। अप एरो ऐसे दबाया तो देखिए ये ऊपर जा रहा है, जा रहा है ऊपर, यहाँ पे पहुँच गया ये। अब मैं डाउन एरो दबाऊँगा तो यहाँ आएगा, फिर यहाँ आएगा, फिर यहाँ आएगा, ऐसे नीचे आएगा, देखिएगा। तो यहाँ पे मैंने डाउन एरो दबाया, कहाँ गया ये, यहाँ पर आ गया। इसके बाद और डाउन एरो दबाया तो ये उसके नीचे वाली लाइन में आया, फिर डाउन एरो दबाया तो यहाँ आ गया। अब और नीचे दबाते हैं तो डाउन एरो दबाता जा रहा हूँ, ये नीचे आता जा रहा है, दिख रहा है ये यहाँ पर ये टेबल में। इसे ऊपर दबाऊंगा, अप एरो दबाऊंगा तो ऊपर जाएगा ऐसे, लेफ्ट एरो दबाऊंगा तो ये लेफ्ट साइड में आएगा ये ऐसे, राइट दबाऊंगा तो राइट साइड में जाएगा। तो इस तरह से ये काम करता है। तो ऐसे ही जितने भी एप्लीकेशन होते हैं, चाहे कोई भी एप्लीकेशन हो, कोई भी जो लाइन हो या फिर एक्सेल में कोई बॉक्स हो, अगर हमें किसी भी डायरेक्शन में जाना है तो हमें किस की का यूज करना है, इस एरो की का ही यूज करना है। तो आज के इस वीडियो में आपने देखा कि कीबोर्ड पर जो Arrow Keys होता है उसके नाम क्या होते हैं और वो किस टाइप का होता है, उसमें जो फोर कीज़ होते हैं उस फोर कीज़ के नाम क्या होते हैं, उनका काम क्या है, और प्रैक्टिकल भी आप लोगों को करके दिखाया कि Arrow Keys काम किस तरह से करता है। अब आगे के वीडियो में आप लोगों को नंबर कीज़ के बारे में बताने वाला हूँ कि नंबर कीज़ कितने होते हैं और वो किस तरह से काम करता है कंप्यूटर में। इसके साथ साथ आप लोगों को कीबोर्ड के बारे में जितने भी बटन्स होते हैं सबके बारे में बताऊंगा हर एक आगे आने वाले वीडियो में। तो मेरे हर वीडियो को इसी तरह से देखते रहिए और सीखते रहिए कुछ नया। अगर आप लोग मेरे पहले के भी वीडियो को देखना चाहते हैं कि उसमें माउस क्या होता है, माउस का डिटेल क्या होता है, ये सब कुछ आपको बताया हूँ और कंप्यूटर किस तरह से चालू होता है ये भी बताया हूँ, तो नीचे डिस्क्रिप्शन जो दिया हुआ है उसमें लिंक आप लोगों को मिल जाएगा, उस लिंक पर से क्लिक करके आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आज का वीडियो भी आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आया होगा। तो अगर आप लोगों को आज का ये वीडियो भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, और अगर आप लोगों ये वीडियो किसी और को भी दिखाकर उसे सिखाना चाहते हैं तो वीडियो को उसके पास शेयर करिए। और अगर आप लोगों को मेरे आगे आने वाले नए वीडियो को तुरंत देखना है, सबसे पहले देखना है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब लाल बटन दिया हुआ है सब्सक्राइब नाम का, उसे दबाकर, और उसके बगल में एक बेल आइकन छपा हुआ है तो उस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। उसमें ऑल ऑप्शन सेलेक्ट करना है, जिससे क्या होगा कि आगे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तुरंत वो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा, जिससे आप उसे सबसे पहले देख सकते हैं और कुछ नया सीख सकते हैं। मिलते हैं एक अगले एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।